आज का ब्रेकिंग न्यूज़, आज का ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि साजिद अमीन ने kausar के लिए गाना गाया और इतना रोमांटिक गाना गाया। बस उस बेचारे का मतलब वो सिंगर नहीं है ना, लेकिन वो लोग कोशिश करते हैं, मतलब मतलब हस्बैंड वाइफ दोनों कोशिश करते हैं सुर ताल मिलाने की, लेकिन वही बात है ना कि अब, अब प्रोफेशन नहीं है ना गाने का, आप सीख रहे हैं धीरे धीरे, कोई नहीं, आगे चल के बिल्कुल हर चीज़ सही हो जाएगा। उन्होंने बड़ा ही रोमांटिक गाना गाया, बहुत प्यार करते हैं तुमसे सनम, कसम चाहे ले लो खुदा की कसम।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
अस्सलामुअलैकुम my YouTube friends, welcome back to my channel. Hope कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहें, खुश रहें अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज़ हम पर फ़र्ज़ है। और आप लोगों का कमेंट्स जब आता है ना, मुझे बहुत खुशी होती है और मुझे रिप्लाई करने में भी बहुत अच्छा लगता है। एक तरह से समझे मैं अकेली हूँ और मेरा टाइम जो है ना गुज़र जाता है आप लोगों के साथ, आप लोगों को रिप्लाई करते हुए, आप लोगों के कमेंट्स पढ़ते हुए, और जो अच्छे अच्छे कमेंट्स आप लोग करते हैं ना, दिल खुश हो जाता है और मेरी दुआएं बहुत निकलती हैं आप लोगों के लिए। आप साजिद अमीन की बात करते हैं, साजिद अमीन की गाना आप लोगों ने सुना, कैसे लगा वो गाना ज़रूर बताइएगा। पहली बार गाना गाया है, लेकिन हाँ दुबई में सितारा के लिए भी गाया था। एक्चुअली वो अरिजीत नाम का एक बंदा मिला था उनको, वो ख़ुद भी सिंगर नहीं है, उसकी आवाज़ ख़ुद भी इतनी अजीब सी है, गाना उनको सुर मुर कुछ आता तो नहीं है, लेकिन एनीवेज कोशिश करते रहते हैं और इनको भी सिखा दिया। सितारा तो सिंगर थी, वो तो आजकल दो दो तीन तीन गाने सुनाती है अपने ब्लॉगिंग में, और अब हस्बैंड भी शुरू हो गए। तो चलो kausar के लिए उन्होंने गाना सुनाया और उसके बाद बोथ वाइफ्स लव्स, पता नहीं क्या तो कुछ बोला, मुझे समझ नहीं आया, शायद बोलना चाहते थे I love both wives, कुछ ऐसे होगा, I don't know. चले खैर है, उनकी मर्ज़ी है। आजकल उनको इंग्लिश का ऐसा बुखार आया हुआ है सबको, जो भी दुबई में चक्कर लगाता है मुझे लगता है वो सोचता है कि दुबई में तो इंग्लिश के बिना बात ही नहीं कर सकते हैं, English without English Dubai is nothing. चलो ठीक है भाई, सबकी अपनी अपनी सोच है, सही बात है, चलो ग्रेट। अब बात करते हैं दाया बाया की। अब उन्होंने वो एक ख़ास बात भी की है कि मेरी दोनों वाइफ है, मेरी दाया और बाया, मतलब दोनों राइट और लेफ़्ट हैंड है उनकी। चलो ठीक है, अब राइट कौन है लेफ़्ट कौन है वो तो खैर उन्होंने बताया नहीं, लेकिन चलो दोनों में से एक तो होगी ही होगी। खैर उसके बाद ओवर एक्टिंग उनका जो था वो सब चला, जो ये देख लीजिए वो देख लीजिए, वो खूबसूरत, वो नीचे, वो ज़मीन, वो फूल, वो पेड़, वो उनका तो नॉर्मल है, वो चलता रहता है। अब बात करते हैं मुस्लिमा रोशन की। मुस्लिमा रोशन का एक आज वीडियो अपलोड हुआ था सुबह सुबह, तो उसमें मैंने देखा उन्होंने बड़ी डिटेल्स में बताई, पार्ट वन, पार्ट वन उन्होंने खुलासा किया पूरी बातों का कि कैसे क्या हो गया। मतलब वो एक्सक्यूज़ दे रही है इस चीज़ की कि वो गुनाह हो गया। अब शायद वो इसको, इसका जो सारा इल्ज़ाम है वो भी सलमा के ऊपर है, मतलब जो गुनाह हुआ है वो भी सलमा की वजह से शायद हो गया है। ये बताना चाहती हूँ मुस्लिमा रोशन, थोड़ा अपना नाम का ही लिहाज रख दो, थोड़े से अपने नाम का ही शर्म रख लो, भरम रख लो। क्या कर रही हो, शर्म नहीं आ रहा है कि मुस्लिमा रोशन ऐसे एक इतना अच्छा मुस्लिमा साथ नाम लगाकर और डॉलर के पीछे इतनी ज़्यादा भूखी होके झूठ बोल रही हो, मक्कारी कर रही हो, क्या अच्छा लगता है? एक औरत ने रोज़ा रसूल में जाके कसम खा लिया सलमा ने, फिर अब आ गई हो, उससे पहले आ जाती ना ये सब लेके, अब आने के क्या फ़ायदा है? वो तुम्हारे जैसे मक्कार लोग सुनेंगे, उनको भरोसा होगा। हमें तो अब ये सब सुनने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। मुझे तो सच यकीन माने एक परसेंट भी सुनने का कुछ दिल नहीं है। बस मेरे लिए वो बात जब उसने उस जगह में खड़ी होकर उस जगह का नाम लेकर बोल दिया ना रोज़ा रसूल का, कि इस जगह में खड़ी होकर मैं ये बात कर रही हूँ, बात ख़त्म हो गई मेरे लिए। मैं अब कुछ भी सुनना ही नहीं चाहती हूँ। अच्छी है, बुरी है, ख़राब है, गंदी है, झूठी है, सच्ची है, कुछ भी मेरे लिए बस वो बात सच है। बाकी वो क्या है नहीं है मुझे भी ख़ुद नहीं पता, क्योंकि मैं और सलमा कोई आपस में दोस्त नहीं है या एक दूसरे को जानते नहीं है, उतना ही जानते हैं जितना वो वीडियो में दिखाती है। बात ख़त्म। अच्छा, तो मैं मुस्लिमा रोशन से ये पूछना चाहती हूँ कि इतनी बातें जब आप जानती हो, इतनी मुस्लिमा और इतनी बड़ी हस्ती हो, तो एक बात मुझे एक समझ नहीं आई कि चलो सलमा थकी आ रही आकर बारह बजे, प्रेग्नेंट थी ऑलरेडी, आके चलो सो जाती थी, मानते हैं चलो सो जाती थी, पहले तो मानती नहीं हूँ लेकिन चलो मानते हैं आपकी बात को कि वो सो जाती थी। तो उसके घर में दो जवान बेटियां भी तो है ना, तो जो इनकी माँ है, अम्मी है सितारा की या सलमा की जो भी, तो उनको क्या ज़रूरत थी दामाद को खाना देने के लिए? मतलब असगर को, सितारा को बोले, दो दो बेटियां हैं माशाअल्लाह, बना लेती है हर चीज़, सिर्फ अंडा ही तो नहीं बनाना आता होगा, एग बनाना ही नहीं आता, एग फ्राई करना नहीं आता। इतनी उम्र के बच्चे जो सीखना चाहते हैं, और उनकी बेटी जो मोना है मैंने देखा उसमें बहुत मतलब वो दिलचस्पी लेती है, वो दूसरी बेटी से तमन्ना से वो ज़्यादा दिलचस्पी लेती है इन चीज़ों में, तो वो, वो दे देती बाप को गरम करके खाना। खाना तो बना हुआ होगा ना, खाना तो घर में पड़ा होगा, सिर्फ गरम करके देने की बात थी, तो उनकी बेटी दे देती, क्या ज़रूरत थी सितारा को बोलने की? ये तो फिर उनकी माँ का कसूर है ना। मतलब ये एक यकीन करने वाला बात है फ्रेंड्स, खुद आप लोग सोचो कि घर में दो जवान बेटियां बैठी हुई है, फिर भी अगर तुम आपकी बेटी शादीशुदा एक आई है और आपको पता है आपकी बेटी किस टाइप की है, मतलब थोड़ी उछल कूद, थोड़ा अदाएँ दिखाने वाली, तो आप अकेले दामाद के रूम में उसको ऊपर भेजोगे कि खाना देकर आओ? मैं तो कभी ना भेजूँ इस तरह का, मैं तो नॉर्मल टाइम में भी ना भेजूँ। मैं तो नॉर्मल टाइम में भी अगर दामाद अकेला रूम पर है कभी, अगर मेरी बेटी का, तो मैं कभी उस रूम में अकेला ना भेजूँ, मेरी ऐसी सोच है।
तो ऐसी सोच होना चाहिए, इसमें गंदगी की बात नहीं है। अगर मुसलमान हो, इस्लाम के बारे में जानकारी है, तो इस्लाम की इतनी बड़ी बड़ी बातें करते हो, हदीसें लेके बैठ जाती हो, नाम मुस्लिमा रख देते हो, तो फिर पता होगा ना इस्लाम में क्या क्या चीज़ें मना है। तो उस चीज़ों को फॉलो करना चाहिए, जितना हो सके फॉलो करना चाहिए। मैं नहीं ये कहती हूँ कि मैं हंड्रेड परसेंट हर वो चीज़ को मैं फॉलो करती हूँ। करना चाहिए हर इंसान को। मैं भी कोशिश करती हूँ, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि मैं बिल्कुल परफेक्ट हूँ, नहीं, मेरे में बहुत ज़्यादा खामियाँ हैं, बहुत गलतियाँ करती हूँ मैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि इन चीज़ों में, ये तो बड़ी बड़ी चीज़ें हैं ना। अभी अगर किसी का हस्बैंड ऊपर सो रहा है, बहनोई ऊपर सो रहा है, तो अकेले में वीराने में मुझे क्या ज़रूरत है वहाँ जाने की? मैं खुद भी झिझक, मुझे खुद भी ऑड लगेगा, मैं खुद भी नहीं जाऊँगी इस तरह, कोई भी बोले तो। ये क्यों उछल उछल कर चली जाती थी? मुस्लिमा रोशन, सॉरी आपका नाम रोशनी नहीं रोशन है, मुस्लिमा रोशन, आप बता दो, आप जो इतनी बड़ी गवाही लेकर आ गई हो कि ऐसे हुआ था, ऐसे हुआ था, ऐसे हुआ था, क्या मतलब है, क्या बताना चाह रही हो कि सलमा आके थकी हारी सो जाती थी और इस वजह से ये सब गंदगी हो गई, ये गलत काम हो गया क्योंकि वो खाना देने जाती थी ऊपर। सबसे पहले तो ये सब बातें बकवास करना अपना बंद करो आप, ठीक है? मुस्लिम होके मुसलमानों को गंदा मत करो। और कितना और गंदा करोगे, कितना और गिराओगे तुम लोग, हाँ किस तरह की हरकतें कर रहे हो, कितना और नॉन मुस्लिम लोगों को तुम लोग जाल में फंसा फंसा के अपने लिए व्यूज़ और डॉलर कमाने की कोशिश करोगे कि सिर्फ इस औरत को सही दिखाने के लिए। मतलब एक औरत में इतनी काबू भी नहीं है, वो कहीं भी जाएगी, किसी के रूम पे भी जाएगी तो वो गलत हो जाएगी, वो आदमी उसको गलत कर देगा। क्या मतलब था इस औरत का, मैं कुछ समझ नहीं पाई हूँ। एक्चुअली इसका जो मेन वो था ना, मोटिव था इस इन चीज़ों को बताने का, मैं वो चीज़ समझ नहीं पाई हूँ। अगर आप में से किसी को समझ आया है तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरा तो ये कहना है, मन्ना भी समझदार है, मैच्योर है, मोना भी माशाअल्लाह पूरी हर चीज़ करती है, किचन में का, काफ़ी काम करती है, मैं देखती हूँ, ये बनाना वो बनाना उसको बहुत शौक़ है। तो क्या अपने बाप को खाना गर्म करके वो नहीं दे सकते थे? दो बेटियाँ नींद से उठा लेते उनको, या आप दे देती। आपको अगर तकलीफ़ है, चलो समझती हूँ ऊपर चढ़ने में आपको तकलीफ़ होती है, आपकी एज हो चुकी है, तो आपने इनके बच्चों को एक को नींद से उठाना था कि जाओ तुम्हारा अब्बू आया जाके खाना दो, तुम्हारी माँ थकी हारी सो गई है, वो प्रेग्नेंट है ना, ज़ाहिर है बारह बारह बजे अगर वो पार्लर से काम करके आएगी तो थकी हुई होगी। तो आप एक माँ होकर आपको इतना समझ नहीं है। तो इस मुस्लिमा रोशन का मुझे समझ नहीं आया कि वो क्या बताना चाहती है, क्या बोल रही है। उसको ये झूठ मक्कारी करना ही था, तो सलमा की कसम उठाने से पहले ले आते तो एक पल के लिए शायद कोई सुन भी लेता। अभी क्या फ़ायदा इन बातों का, कोई फ़ायदा है मुझे बताएं आप लोग। सितारा और कितना गेम खेलेगी, कितने लोगों को ख़रीदेगी, कितने गवाह खड़ा खड़ा करेगी झूठे झूठे, मुझे समझ ही नहीं आ रहा है। अभी अपनी माँ को ही गंदा कर रही है, मतलब इसकी माँ उसको ऊपर भेज देती थी कि जाके खाना दे आओ, क्या मतलब है, मुझे समझ ही नहीं आया। आप लोग प्लीज़ मुझे बताइएगा, मैं बार बार इस बात को इसलिए रिपीट कर रही हूँ कि मुझे समझ ही नहीं आया क्या मतलब था कि खाना देने वो जाती थी, तो खाना देने जाती थी फिर पहले तो उसको बोलना ही नहीं चाहिए था माँ को, और अगर जाती भी थी तो क्या हो गया, औरत इतनी कमज़ोर होती है, औरत का मतलब क्या बोलूँ, बस गंदी बात ही हो सकती है इस टाइम पे और कुछ तो बोल नहीं सकती। और सॉरी, मेरे फैमिली देखते हैं तो मैं इससे ज़्यादा गंदा बात कर नहीं सकती हूँ। तो आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि इसका क्या मतलब है। मुझे तो कुछ समझ नहीं आया, सच में मुझे नहीं समझ आया, इसलिए मैंने आज छोटा सा वीडियो बनाया है। तो अगर आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, Subscribe और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अल्लाह पाक हम सबको दीन की हिदायत दे, आमीन सुम्मा आमीन। सबसे पहले मुझे, और अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ करे, आमीन सुम्मा आमीन। अगर आप लोग को मेरी वीडियो अच्छी लगी, लाइक, Subscribe और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और चैनल पर जो भी नया आ रहा है प्लीज़ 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 Subscribe कीजिएगा। चलती हूँ, दुआओं में याद रखिएगा। ज़िंदगी रही फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।